है ृज्छ दोस्तों कैसे आप लोग मिनव रिशव है हमाई कंप्णि nanaat Hytron Industries ंप्रैबिट लिमिटिड अहम लोग क्लीदिग की केमिकल्स क्लीडियग के प्रोदक्स और क्लीडियग के रिलेटेड जो भी बिजनसेज हो सकते हैं या आपके हांड वॉष फिनाइल ट्वालेट पीनर ग्लास डिश वॉष वाशिंग पाउडर इन सबके केमिकल्स की जानकारी इन सबकी मशीन की जानकारी और इन सबके नॉलेज हम लोग प्रोवाइड करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है वह यह है कि बहुत सारे बजार में ऐसे प्रोडक्स हैं कि जिनके सबसेट्यूट्स हो सकते हैं इन वॉषिंग पाउडर की मैं बात करता हूं जादा तर तो वॉषिंग पाउडर में क्या है कि अगर आपको फोमिंग करनी है ज्याग बनाना है त आपको पहले बता देता हूं मैं आपको यहां पे लिस्ट दे दूंगा मेरी टीम बता देगी कि क्या-kya प्रोडक्स हैं जो जाग बनाने के लिए वाशिंग पाउडर में जरूरी होते हैं और उसमें अगर किसी बी प्रोडक्स का जो रेट होता है प्राइस होता है अगर उसमें हम लोग कैसे उसके यूज कर सकते हैं उनके क्या-kya options और अवेलेबल हैं जाग बनाने के तो आज इस पर बात करते हैं यह बहुत बर्डिंग टॉपिक है क्या है कि अभी बहुत सारे जो ऐसे स्लरी है उसके दाम बढ़ते जा रहे हैं तो उसके alternates क्या है है हम लोग और उसमें क्या-kya use कर सकते हैं तो इसमें आपको बता रहता हूं कि कई लोग ऐसा भी कर सकते हैं कि देखें के लिए क्या होता है कि आपको न ऐसा chemical धूनना होता है कि जिसमें एक्टेव डिटेजिंसी हो इडी जिसको हम लोग कहते हैं कि उसमें अच्छी हो उसका percentage भी हो अब जैसे study है इसका percentage लोग 89-90% बोलके देते हैं product की लेकिन कई लोगों को मिलता है कई लोगों को नहीं भी मिलता है लेकिन अगर आप लेंगे तो आप हमेशा 90% बोलके study को आप करी दिए 90% इसमें क्या है 90% इसमें है इसकी active detergency AD इसको हम कहते हैं या इसके हम कह सकते हैं कि इसके अंदर solid content जो हैं जो काम करते हैं वो हैं अब इसके आल्टरनेट्स हम लोग पर जाते हैं अब देखे इसके अल्टरनेट्स जैसे एक आता है इसका पाउडर फोर्म भी आता है इसका बहुत सारे अलग अलग प्रकार के प्रकार के आपको लिस्ट देबंगा इन में से आपको चूज कर सकते हैं अब आपको चूज क्या करना है क्या रेट पर करना है यह सब चीज़ों पर भी हम लोग बात करते हैं क्या होता है कि रेट भी बहुत जरूरी है अब जैसे रेट फॉर एक्जामपल आज हम कहते हैं कि सब्सक्राइब करते हैं अब आपको यह देखना कि उनका परसंटेज क्या है वो किस फॉर्म में है और उनका रेट भी क्या है अब एस पाउडर का रेट लग हो सकता है तो आपको यह देखना कि कॉस परसंटेज का प्रोडेक्ट आपको क्या मिल दा है क्योंकि अल्टीमेटली सॉलिट कंटेंट जो आपके वाशिंग बाउडर में जाएगा वही काम करेगा वही आपको रि कुछ परसंटेज की चीज आपको मिल दिये तो आपके लिए बेटर है तो मैं आपसे यह बोलूँगा कि ऑल्टेनेट इस तरीके से देखे जाते हैं कि कॉस्ट भी देखी जाती है और डोजिंग भी देखी जाती कि कि दोजिंग में वह हो अब देखिए थोड़ा सा यह तो पढ़ना पड़ेगा और इसके लिए एक्सपीरेंस चाहिए एक्सपीरेंस कोई टीम चाहिए तो अगर आप किसी एक्सपीरेंस टीम या बंदे की तलाश कर रहे हैं तो आप हाईटार इंडस्ट्री की टीम से भी संपक्त कर सकते हैं हमारे पास इसका अच्छा का कॉस्टिंग से ही आपके कॉल्टी भी डिसाइड होगी कि आप किस तरीके का बनाना चाहते हैं तो हम लोग हर चीज पर वोक कर रहें अगर आपको बजार में मिलने आले किसी भी ब्रैंड के इक्विलिंद माल बनाना है कॉल्टी अलब प्रोड़क्ट बनाना है तो मैं प्रोडेक्ट बना सकते हैं बजार में मिलने आले प्रोडेक्ट आपको अच्छा होना चाहिए यह मेरा रिकमेंडेशन आपको हमेशा इस चीज पर गया डाल के इस पर में जायक्श सबका वह अलग हो सकता है सबके टिक्टेक्वल कि में हो सकते हैं सब carry रेशू ले कि получить य आपके अलग नहीं होने आपके बजार में मिलने वाले चाहिए सफाइ होनी चाहिए और जो भी आप आप देख रहे है इसको सट कर वा ली के के एक्सपर्ट से हमाई पास वो इसको सेट कर देंगे और एक अच्छा आपको दे देंगे ताकि आपका काम बढ़े या स्टार्ट हो और अगर आपको इसी तरीके की वीडियो देखने हैं गाइडिन्स जाननी है क्लीनिंग में भी बहुत सारे केमिकल्स परते हैं तो वह भी इस तरीके की वीडियो लब टेकनलोजी वाइस या टेकनिकल वीडियो देखने में इंटरस्ट है तो अगर टेकनिकल वीडियो देखने में इंटरस्ट है अगर आपको यह भी जानना है कि केमिकल्स कहां मिलेंगे कौन कौन से केमिकल्स अच्छे हैं तो आप मेरी टीम से भ है आप लुक्त देखते ही है साथी साथ मेरे ट्रैवल का भी चानल है अगर आपको रिशी मिलती है मेरे ट्रैवल भी लॉइ लोग सेखने में मैंने चोटा सा एक चानल बनाया है अकूर इशू वी लॉइLawks करके लिए चेहरा लगा हुआ है तो आप जाकर शब्सकाइब कर स करके मुझे बता सकते हैं कि आपके कोई प्रॉब्लम है जिसको मैं specifically मैं personally solve कर सकता हूं तो आप उस पर भी मुझे email कर सकते हैं साथी साथ मैं आपसे एक बात और एक भाई की तरह आपसे request करूंगा कि देखिए अगर कोई कोई चीज मलब क्या होता है ना कि जब हम कोई चीज सेट करते हैं किसी के लिए कोई formulation सेट करते हैं या कोई product सेट करते हैं तो हमको भी ना market के बारे में knowledge होती है लेकिन हमको यह नहीं बता होता कि market की demand क्या है requirement क्या है तो आपको हमको demand के लिए मुझे आपको या तो एक sample आक देना पड़ेगा कि यह sample मेरे यहां पर बहुत अच्छा चलता है आप इसके साप से मेरा product सेट करिए या एक या दो हमको भी आपको मौके देने बढ़ेंगे tune करने के लिए क्या होता है कि कई बार हम लोग एक product देते हैं एक sample देते हैं वो market में कभी चल जाता कभी नहीं भ कर दो तो मैं आपसे बोलूंगा कि आपको हमारे साथ coordinate करके चीजों को सेट करवाना ही पड़ेगा तो एक या दो बार में वो सेट होता है तो थोड़ा सा हमारी team को मौकर दीजे हमको मौकर दीजे कोई चीज खराब हो गई है पास में तो हम उसको सही करेंगे क्योंकि हमार temperament छोड़ना नहीं है सही करना है कोई चीज जो भी वेक्ति है जिनको कोई भी problem आ चुकी है पास में किसी से भी या हमसे या कहीं से भी अगर फिर भी हमको मौकर देना चाहते हैं तो हमसे जुड़िए हम आपकी problem का solution देंगे क्योंकि हमको तो आगे बढ़ना है काम करना है आपका solution मिलेगा आप हमसे और अच्छे से बांड करेंगे और अच्छे से जुड़ेंगे तो हमको भी अच्छा लगेगा और ऐसे ही मैं वीडियो लाता रहूंगा एक हमारा सेमिनार है जो 29 तारिक को है उसको आप जरूर जॉइन कर लीजेगा 29 जैनवरी को है एक दिन का स पास भाई हैं जो कानकुड से मेरा वीडियो देखते हैं या बिहार से देखते हैं या यूपी से देखते हैं उनके लिए मैं काऊंगा कि दोस्तों यह बहुत बढ़िया मौका है अब एक ही हफ्ता रह गया तो आप आके इसको जॉइन कर लीजे क्योंकि पास वाले जल्द सब कुछ सिखाया जा रहा है तो इसके लिए आप हमें टीम से पूरी बात समझ लीजे कर लीजे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा काम करने से पहले जीवन में सीखना बहुत ज़रूरी है तो सीखिए और आगे बढ़िये थैंकियो दोस्तों है वरुटे